उधारण आट एक प्रकाश इस्थम के शिखर से किसी भवन के शिखर एवं तल के अवनमन कोण क्रमशा पैतालीस अंश एवं साट अंश है यदि भवन की उचाई 12 मीटर हो तो प्रकाश इस्थम की उचाई एवं प्रकाश इस्थम से भवन की दूरी ग्यात कीजिए हल माना की PQ एक प्रकाश इस्थम है इससे X मीटर दूरी पर एक भवन AB है जिसकी उचाई 12 मीटर है अतह QB बराबर X मीटर AB बराबर 12 मीटर प्रकाश इस्थम की शिखर से भवन के शिखर वतल का अवनमन कोण क्रमशा 45 वा साटंश है कोण APX बराबर 45 तथा कोण BPX बराबर 60 एवं माना PR बराबर H त्रिभुज पी आर ए में 10 पैताली संश हम लेंगे उपर वाले त्रिभुज में 10 पैताली संश लंभ हमारा है PR बटा अधार हमारे पास है आरे त्रिभुज में या 10 पैताली संश का मान एक होता है हम जानते हैं बराबर PR के स्थान पे हम PR लिखेंगे और आरे को हमने X माना है त्रिया गुणा करेंगे तो PR का मान हमें प्राप्त होंगा X गुणा एक बराबर X इसी लिए H PR का मान है PR को हमने H माना है तो H बराबर X हो गया अब हम समकोन त्रिभुज P Q B में लेंगे जहां पे 10 साट अंच बराबर फिर से हम 10 थीटा जो होता है वो लंभ है हमारे पास यहां लंभ हमारे पास P Q है क्योंकि त्रिभुज हमारा P Q B है तो लंभ हमारा P Q हुआ और अधार हमारा Q B है या हम जानते हैं 10 साट अंच का मान जो है वो वर्गमूल 3 बराबर P Q का मान जो है हमारा P R धन R Q है तो P R जो है हमारा H है और R Q हमारा 12 है तो H धन 12 बटा X तीरिया गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा वर्गमूल 3 एक्स बराबर H धन 12 आगे देखते हैं हमने ग्याद किया था वर्गमूल 3 एक्स बराबर H धन 12 एक्स का मान रखने पर X का मान रखने पर हमें प्राप्त होंगा क्योंकि X H के बराबर है तो ये वर्गमूल 3 हम एक्स के स्थान पर हम H लेंगे बराबर ह धन 12 यहां पर हम होंग्य का पक्षान्थतर करेंगे तो एच बराबर वर्मूल तीन रिण एक का पक्षांतर करेंगे हम तो बारा बटा वर्मूल तीन रिण एक या एच बराबर बारा वर्मूल तीन रिण एक यहाँ पे हम हर का परिमाई करण करेंगे तो यहां पे हो जाएगा यह वर्मूल 3 रिन 1 का परिमाही करण करेंगे तो वर्मूल 3 धन 1 बटा वर्मूल 3 धन 1 यहां पे हमने हर का परिमाही करण किया है या H बराबर 12 कुश्टक में वर्मूल 3 रिन 1 बटा यहां पे हम A रिन B A धन B का सरसमीका का प्रयोग कर रहे हैं जो होता है A का वर्मूल 3 रिन B का वर्मूल 3 यह हो जाएगा आगे देखते हैं अगले प्रिष्ट पर यहा एच बराबर 12 कुश्टक में वर्मूल 3 धन 1 बटा 3 रिन 1 एच बराबर 3 में से एक को घटाएगे तो 2 2 एकम 2 दो चक्ये 12 यहां 6 और कुश्टक में वर्मूल 3 धन 1 कुश्टक बन यह एच का मान मीटर में प्राप्त हुआ 6 कुश्टक में वर्मूल 3 धन 1 मीटर प्रकाश इस्थम की उचाई की उचाई बराबर पी आर धन आर क्यू है यहां पे हमने याद किया है पी आर कमान 6 कुश्टक में वर्मूल 3 धन 1 जो यह एच है और हमने पी आर क्यू कमान 12 है या कुश्टक को खोलेंगे हम तो 6 वर्मूल 3 धन 6 धन 12 बराबर 6 वर्मूल 3 धन 18 यहां पे हम दोनों पदों से 6 को भैनिश निकाल लेंगे तो कुश्टक में वर्मूल 3 धन 3 मीटर हमें प्राप्त हुआ प्रकाश इस्थम की उचाई क्यूंकि एक्स बराबर एच इसलिए एक्स बराबर 6 कुश्टक में वर्मूल 3 धन 1 मीटर है और प्रकाश इस्थम की उचाई 6 कुश्टक में वर्मूल 3 धन 3 मीटर हमें तथा भवन की दूरी 6 कुश्टक में वर्मूल 3 धन 1 कुश्टक में 1 मीटर होगी तो इस तरह से हमने प्रकाश शिस्तम की उचाई ग्याद की एबं भवन की दूरी भी ग्याद की तो यह ही सुधारण का हल होगा